जै सामिनाय मेत्रों, हुँच्छों दसना, दसना स्पुड एन किचन हप मां तमाल सागत छे आजे आपने बनावी सु सोट अका परफेक्ट माक्ति रू जेवा पोच्चा फुलेला जारिदार क्रिस्पी मेथीना गोटा आगोटा बनावान एकदम सहला जे औने फरसाणनी दुकान जेवा जे आपड़े लारी परफण खाईये जेने बस एज स्वाद मा एवाज टेश्टी मेथीना गोटा घरे एकदम सररता थी बनावी वरसात मा गर्मा गरम मेथीना गोटा बेशननी चटनी साथे अथवा तोल तामेटा केचप साथे पन सरु करी सकोजो आ सीवाइ दैनी करी साथे पन तथा जीणी समारेली डूंगडी जो खाता होई तो एनी साथे पन खावानी खुब मजा आवेशे आ साथ एक जर्मा गरम तर्रेला मरचा होई तो स्वाध अनेरो बनी जाएजी तो चालो बनावानू सरू करिये पड़ आ रेसिपी जूता पहला हजू सुती तमें दर्शना स्पुडेन कीचन हाप चैनल ने सब्सक्राइब ना करी होई सब्सक्राब कर लो बेल आइकन ने दबाओ जेती दरेक नवा वीडियो ना नौटिफिकेशन मरता है मेथी ना गोटा बनावा माटे सौथी पहलला बेचमची जेतला सुका धाणा ने अतकच्रा वाटी लाइसू मेथी ना गोटा बनावा माटे अहिया तमने बत्ती ची ट्रिप्स अने ट्रिप्स बतावती जे तो वीडियो वच्चे स्किप्ट ना करता पुरे पुरोजुचो तम जोई सकोचो अतकच्रा धाना वाटी ने तेयार थाई गया छे हवे 100 ग्राम जेतली मेथी ने धोई ने आरीते काणावडा टोपाम काड़ लाइसू एज रिते 40 पचाई ग्राम जेतला लिला धाना ने पन धोई ने एक काणावडा टोपामा काड़ी लाइए जीति बत्तुझ पाणे नितरी जाए त्यार बाद थोडिक मेथी लाइने आ प्रस्ट करी शको छो एकदम जिने जिनी आपणे समारी छे एज रिते 20-30 ग्राम जेटला लिला धाणा ने जिड़ा जिड़ा समारी लेशु लिला धाणा मात्रों बेतरां चमची पन तमें एड करी शको छो पड़ा यामे थोड़ु धाणानू प्रमाण वधाल लिदुछे त्यनी फ्लेवर को पसरसावचे जेकली मेठी लिदी होई तेना अढ़धा पन तमें धाणा लई सको छो तैना थी धोड़ी मेठीनी कड़वास पन ओज़ी लाग से पर मेठीनी फ्लेवर जो वधारे तमने पसंद हो ते प्रमाने तमें धाणा अनने मेठीनू प्रमाण वदारेके उचुर आखी सको छो मेथीना गोटा साथे खावा माँ तो केचप नी रेसिपी तमने दर्सना स्पुड एन किचान अब चैनल पर जोवा मड़ी जैसे आसी वाई दईनी तरी अथवा तो चटनी घरे की विरीते बनावी तेनी पन लिंक डिस्क्रिप्सन मा आपेली छे लिला धाणा अने मेथीन उप्योग जैरे करवानों होई त्यारे तेने धोईने कट करवी आम करवाती ते एकदम फ्रेस रहसे बिलकुल काडी नहीं पड़े हवे तेमा साथे लिला मर्चा तड़ीने खावा माटे मर्चा नहीं वच्चे ती आपड़े कट मार्क लगावी देशु अने बीच नो भाग काडी लएशु मर्चा ने तमें डीटा साथे पण आरीते कट करी ने राखी सको शो आसीवाई संबार्या मर्चा अथा तो आथेला मर्चा नू पण उप्योग तमें नास्ता मा आरीते फरसान साथे खरीडिल सको छो अईयां बव मर्चा तिखा पण नथी के बव मोरा पण नथी एर इतना मिडियम तिखास वाड़ा मर्चा लिदा छे हवे आ मर्चा ने आपणे जीना जीना समारी देशु जिती गोटा ने अंदर एड करवा थी खुबत सरस्ते नो टेस्ट आउसे मेथी ना गोटा नी जैम आपणे दार वड़ा पन करे एकदम सरर ताथी बनावी सक्के चोड़ा ना मकली दार ना अड़त नी दार ना चणा नी दार ना वगेरे मर्चा कट थैग्या छे हवे आपणे एक बावल मां 200 ग्राम जेटलो चाणा नो लोट लेशु आ लोटने में पहले थी चाड़ी ने जराख्यों छे तेमाल अतकच्रा करेला आपणे लीला दाणा ने एड कर देशु गोटा ने क्रिस्पी करवा माटे बे चमची जेटलो स सोजी आड करवो, सोजी ना होईतो रवोपन आड करी सको छो, एक चमची संचर, एक चमची काडा मरीन पावडर, अर्दी चमची हिंग, स्वादनू सार, एक चमची मिठू आड करवो, वन पींची जितली हर्दर आड करी सु, अर्दी चमची अजमो क्रस करीने आड करवो अर्धी चमची लाल मर्चु पावडर एड करू ती खास प्रमाणे वताये उच्छु करी सको छो थोड़ा लिला मर्चा जीना समारी ने एड करी सु अने हुफाडू गरम पाणी आपडे तैयार राख्यू छे लगबग अर्धा ग्लास जीटलू छे औने कप प्रमाणे एक कप जीटलू केवाई थोड़ू थोड़ू पाणी एड करता जैसु अने मिस्रण ने मिक्स करता जैसु खिराने बराबर फेटी ने घट खिरू तैयार करवानू पाणी नो उप्योक जरूर पूर्तोज हवे आ खिराने आपड़े 10 मिनिट माटे रेष्ट आपीछू अने धाणा अने मेथी ने जे आपड़े धुई ने कोरा करती दाँछे जो धाणा अने मेथी माँ जो पाणी नो बागा से तो खिरू थोड़ू पतलू थाई जसे आ वात नो ध्यान राखू अने खिराने खालीला मर्चा थोड़ा जीना समारी ने एड करिया छे औने मिस्रन ने सारे ते मिक्स कल लेए शू हवे जो आ समय तमने खिरू थोड़ू वधारे घट लागतू होई तो हाथ मा एक भी चमची जेतलू पाणीले ने फरी तमे एड करी सको छो औने उपड़ थी आम नीचे पार्ती वखते आर इतनु कीरू पढ़वू जोई है एनो मटलप के बेटर एक्टम परफेक्ट तयार छे आर इतनी परफेक्ट कंसिस्टन्सी जोई है बेटर एकदम परफेक्ट तयार थाई जै त्यार बादज तेमा सोडा एड करवो और या खावानों सोडा अथवा तो जे स्वादने बैलेंस कर से, हवे जारीदार गोटा तैयार करवा, गरम तेल थुड़ू एड करी सु, अहीं आपड़े तेल पण गरम करवा मुंकी दीदू छे, अने मीडियम तेल गरम करवानू छे, साथे यहां खीराने बराबर फेटी लेवू, सोडा नाख्या बाद खीर खीराने एकज तरफ थी फेटवू, जेती फर्मेंटेशन सारू थाई, अने तेमा हवा बराईने एक तम जारीदार गोटा तैयार थासे, हवे तेल गरम थाई कैलू अतु, तेमा लिला मर्च आपड़े तड़ी लिधा छे, अन तेनी पर थुडू मिठू लगावी त्यार बाद हात मा थी, कोरियो वाड़े ने ए रिते गोटा ने मुगता जाई सू, अथवा आ रितना फावे, तो तम्हें चमची नो पन उप्योग करी सको छो, चमची वड़े गोटा मुगता जावा, अईया बस एकज वातनो ध्यान राख मूँके तेल बराबर गरम था तेल बराबर गरम थाई कियो असे, तो जल्दी गोटा नो कलर बदलाई जासे, अने अंदर थी काचा रही जासे, जो तेल बराबर गरम नहीं होई, तो तेमा तेल भराबर गरम होई, ए वातनो फरीती चेक कर लेवू, अंदर थोड़ू खीरू एड़ करीने पन तम्हें च करी सकोचो, जो तरत खीरू उपर आवी जाई, तो समझू तेल बराबर गरम थे, तेल माथी धुमाडा निकड़े एवू तेल गरम न करवू, अवे तम्हें जोई सकोचो, एक बाजू गोटा बराबर कलर बदलाई, त्यार बाद आपड़े तेने बिजी बाजू पल्टा वी ने गोटा तैयार कती धाचे, अने तेने सर्विन पलिट में कड़ी लेशू, तम जोई सकोचो, अवाद सामड़ी सकोचो, कि गोटा कितला सरस बन्याचे, तमने तोडीन बताओ कि कितला सरस जारीदार गोटा तैयार थेयाचे, तमे पन आज बत्ती टिप्स अने ट्रि पर पन फॉलो करी सकोचो, फरी एक वार बताओ कि मेथीना गोटा किवी रितेम वनावा, आरीते अंदर तेलमा मुखी ने बिजी बाजू तैने पल्टावी देवा, थोड़ो कलर बदला इत्यार बादत तैने पल्टावा, तम जोई सकोचो मात्र 200 ग्राम चाणाना लोट म आवी होई तो आ वीडियो ने लाइक कर जो, सेर कर जो, अने घणा बदा लोकों ने सेर करता रे जो, जेती दरेक जन आ वीडियो नो लाब उठावी सके, गोटा नू उपर नू लेयर एक तम सरस क्रिस्पी बनी शे, औने तमने तोड़ी ने बत जोई सकोचो के एक तम जा पर थी हाथ थी पाड़िये, तो एक साथे नीचे पड़े ए रितनू होऊ जोई है, एनो मतलब के एक सर्खा व्यवस्थित गोटा बन से, एककत साइस ना अने तमे जोई सकोचो व्यवस्थित गोल्ड सेप मा बने छे, आम एथी ना गोटा ने तरता मात्र बे त्रोण मिन लागे छे, तो आवा तनू ध्यान रखवू, फरी मडी सू आज रिते नवा वीडियो साथे, त्या सुद्याव जोब, बाई, थेंक यू, जै सामिनान